आज हम इस चैप्टर को देख रहे हैं breathing and exchange of gases. और देखिए बेटे, ये वो चैप्टर है breathing and exchange of gases. यहां पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो ब्रेंकियल रेस्पिरेशन पे पूछा जा सकता है। So the question please try to understand. Page number 1 पर मैंने सबसे पहले आपसे ये कहा कि they can ask you what is branchial respiration. जरा जल्दी जल्दी टाइप कीजिए, कौन सा रेस्पिरेटरी ऑर्गन है जो कि ब्रेंकियल रेस्पिरेशन में इस्तेमाल किया जाता है। सो मैंने आपसे कहा कि बिल्कुल अलग तरह से क्वेश्चन पढ़ेंगे। वी विल सी कि एनसीईआरटी के किस पार्ट से कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। सो एनसीईआरटी में किस पैराग्राफ से क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, दिस इज समथिंग इंपॉर्टेंट, हम सब ये पढ़ चुके हैं। सो ब्रेंकियल, ब्रेंकियल में बेटे इधर देखिए, सो अगर आप अपनी एनसीईआरटी पे जाएंगे, सो यहां पर जब आप बात करते हैं तो ये हमने कहा बेटे गिल्स हो गया, ट्रेकियल जो है ट्यूब्स बेटे वो अलग है, ब्रेंकियल रेस्पिरेशन में, अच्छा ब्रेंकियल शब्द में बेटे आपके लिए गिल्स इस्तेमाल होगा। So what exactly is happening here बेटे, gills, agreed. So what is involved in, in, uh, branchial respiration? The answer is बेटे गिल्स। अब ध्यान से समझिएगा बेटे, अगर आप गिल्स से लैंड पर रेस्पायर करेंगे, सो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि इसको लैंड पर यूज करने में क्या प्रॉब्लम है। देखिए क्वेश्चन बता रहा हूं सीधा, तो आप ये कहना कि एक तो वाटर लॉस बहुत ज्यादा हो जाएगा, वाटर लॉस इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि गिल्स एक्सपोज्ड होते हैं। नंबर 2 बेटे गिल्स क्या है, बहुत ज्यादा फ्रेजाइल है और इसीलिए, इसीलिए ट्रॉमा होगा और डैमेज हो सकते हैं। ये दो प्रॉब्लम आपसे पूछी जाएगी। तो फिर आपसे पूछा जाएगा कि क्यों वाटर ऑर्गेनिज्म में बेहतर है, तो आप कहेंगे कि पानी की कमी नहीं है वाटर लॉस की, और इस तरह की जो इंजरी है उसके चांसेस भी बहुत कम है। So question number 1, is it absolutely clear? बताइए वाई और एन इस पैराग्राफ से आपसे असर्शन रीजन में यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, इधर देखो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, एक टर्म इस्तेमाल कर रहा हूं upper respiratory tract. Upper respiratory tract में बेटे नेजल कैविटी आती है, नेजल कैविटी, नेजल कैविटी से एयर जाती है बेटे नेजोफेरिंक्स। सो नेजोफेरिंक्स, नेजोफेरिंक्स के बाद में आपका पूरा पार्ट जो फेरिंक्स है इस पार्ट में जाएगा। एक जहां ओरल कैविटी खुलती है उसे ओरोफेरिंक्स कहते हैं, जहां लैरिंक्स खुलता है उसको लैरिंगोफेरिंक्स कहते हैं, और फेरिंक्स के बाद में बेटे लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट शुरू हो जाता है। So question number 1, upper respiratory tract pharynx तक कहते हैं। So this is something very very important to understand. ये जो नेजल पैसेज है और ये जो फेरिंक्स है, ये पार्ट अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का पार्ट है। Upper respiratory tract nasal cavity और फेरिंक्स को मिलाकर के कहा जाता है। I hope this is now clear. अब देखो बच्चे, इधर मैं दोबारा लिख रहा हूं, दोबारा लिख रहा हूं इस स्लाइड पर, ये सारी स्लाइड्स आपके लिए मैं छोड़ दूंगा। मैंने आपसे कहा कि जब आप बात करते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की तो आप बात करते हैं नेजल कैविटी की और आप बात करते हैं बच्चे फेरिंग्स की। फेरिंग्स की तीन बेटे ओपनिंग्स हैं, फेरिंग्स में तीन ओपनिंग्स हैं। एक तो नेजल कैविटी खुलती है, इसे नेजोफेरिंग्स कहते हैं। ओरल कैविटी खुलती है, ओरोफेरिंग्स कहते हैं, और लैरिंग्स खुलता है बेटे, इस जगह को लैरिंगोफेरिंग्स कहते हैं। सो एक चीज ये पूछा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ये नेजल कैविटी का काम क्या है? सो नेजल कैविटी का काम एयर कंडीशनिंग फंक्शन कहा जाता है, एयर को फिल्टर करती है। सो अपनी एनसीईआरटी साथ साथ देखते रहिए, एयर को वार्म करती है और एयर को ह्यूमिडिफाई करता है। सो ये बेटे काम है नेजल कैविटी के। सो नेजल कैविटी में हमने ये कहा कि ये काम हो रहा है। इसके बाद हमने ये कहा कि वो क्या चीज है, एक और क्वेश्चन, वो क्या चीज है जो प्रिवेंट करता है, prevents entry of food, prevents entry of food into nasal cavity, into nasal cavity. जब आप स्वेलोइंग कर रहे हैं, जब आप स्वेलोइंग कर रहे हैं तो वो क्या चीज है जो खाने को नेजल कैविटी में एंटर नहीं करने दे रही? तो इसका आंसर है बेटे uvula, uvula. So please listen to this. क्या ये सारे आंसर्स आपको आते हैं? करते जाइए बेटे, बिल्कुल करते जाइए। मैंने आपसे कहा आज मुद्दे की बात कर रहे हैं, क्वेश्चन पूछा जाता है नीट एंट्रेंस एग्जाम में, पढ़ हम कई बार चुके। आप देखिए बेटे क्या क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा क्वेश्चन ये आएगा कि entry into trachea, entry into wind pipe, swallowing के दौरान एंट्री इनटू विंड पाइप कौन कौन बेटे क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो एक चीज तो आप सबको पता है, वो है एपिग्लॉटिस, और दूसरा बेटे वोकल कॉर्ड्स का अप्रोक्सीमेशन। जिस टाइम पर, जिस टाइम पर स्वेलोइंग होती है तो वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं और इन दो वजह से खाना विंड पाइप में नहीं घुसता। वो जो पहला पैराग्राफ है उसमें क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं आपके सामने। नेजल कैविटी का फंक्शन देख लीजिए, pharynx is a confluence of three openings. Pharynx में रेगुलेट करना पड़ेगा, खाना फूड पाइप में ही जा रहा है, तो क्या वजह है कि नेजल कैविटी में नहीं घुस रहा है? उसकी वजह है यूवुला। क्या वजह है विंड पाइप में नहीं घुस रहा है? उसकी वजह है एपिग्लॉटिस और वोकल कॉर्ड की अप्रोक्सीमेशन। यहां से जब मैं आगे जाऊंगा तो लैरिंग्स से, देखिए बच्चे, लैरिंग्स से शुरू होगा आपका lower respiratory tract. So lower respiratory tract larynx से शुरू होता है और यहां पर आपने क्या-क्या क्वेश्चन करने हैं। सो जो क्वेश्चंस यहां पर आएंगे वो लैरिंग्स की कंटिन्यूएशन है ट्रेकिया। सो लैरिंग्स की कंटिन्यूएशन है ट्रेकिया।
और ट्रेकिया जो है it is present in mediastinum. Trachea present है बेटे मीडियास्टाइनम में। मीडियास्टाइनम थोरैक्स के बीच की जगह है। Number two, it divides into two principal bronchus. ये जो दो प्रिंसिपल ब्रोंकस पे डिवाइड हो रहा है, ये डिवीजन बेटे फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पे है। So at the level of the fifth thoracic vertebra, simple questions बेटे देखते जाइए। लैरिंग्स और सॉरी ट्रेकिया और ब्रोंकस और इनिशियल ब्रोंकियोल्स में there is incomplete, incomplete cartilaginous rings, incomplete cartilaginous rings है। और ये जो रिंग्स है इनकी शेप बेटे सी शेप्ड है। और सुन लीजिए, दे आर डेफिशिएंट डॉर्सली, पीछे की तरफ नहीं है। तो वो पूछेगा अगर इनकम्प्लीट है तो इनकम्प्लीट कहां पर है, इस तरह की सी शेप्ड होगी। तो बैक साइड में बेटे कंप्लीट नहीं है, फ्रंट साइड पे आपको क्या मिलेगा, कंप्लीट मिलेगा, बैक साइड में कंप्लीट नहीं मिलेगा। They are deficient dorsally. This is a very very important thing to understand. और हमने ये कहा कि ये जो कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं ये आपको कहां दिखाई दे रही हैं बेटे, ट्रेकिया में। और कहां दिखाई दे रही है, ब्रोंकाई में। और कहां दिखाई दे रहा है बेटे, इनिशियल ब्रोंकियोल्स में। सो ये लाइन अपनी एनसीईआरटी की देख लीजिए। यहां पर ये सपोर्टिंग सिस्टम है, इनका काम ये है that they prevent collapse, they prevent collapse of, of trachea. Trachea को कोलैप्स नहीं होने देते। डॉर्सली डेफिशिएंट होने का फायदा यह है कि oesophagus can expand without damaging. Oesophagus expand हो सकता है बिना डैमेज किए। ये सारे क्वेश्चन आपको यहां से पूछे जा सकते हैं। Then this bronchus enters into the lungs. Lungs के मीडियल सरफेस पे, ये वाला सरफेस लंग्स का मीडियल होगा। हमारी बॉडी में दो लंग्स हैं, एक राइट और एक लेफ्ट। और जो राइट लंग है उसमें तीन लोब्स हैं, लेफ्ट लंग्स में बेटे दो लोब्स हैं, लेकिन लेफ्ट लंग में एक कार्डियक नॉच है, एक कार्डियक नॉच है लेफ्ट वेंट्रिकल को एकोमोडेट करने के लिए। तो अगर मैं यहां पर लेफ्ट लंग पूरा बनाता तो इस तरह से कार्डियक नॉच बनाता। यहां पर बेटे तीन लोब्स हैं, यहां पर केवल बेटे दो लोब्स हैं। I hope this is now absolutely clear. ये जो मीडियल सरफेस है इस जगह पर ये मीडियल है बेटे, इस मीडियल सरफेस पे जो ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है इसे हाइलम कहा जाता है। हाइलम ओपनिंग को कहते हैं, फिर चाहे वो सीड में हो बेटे, चाहे फिर वो किडनी में हो, चाहे फिर लंग्स में हो।
क्या ये बात बिल्कुल क्लियर है जो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं? जल्दी बताइए बेटे। Wind pipe is, wind pipe, wind pipe would be बेटे trachea, food pipe would be, food pipe would be, food pipe would be oesophagus, food pipe oesophagus होगा बेटे, विंड पाइप ट्रेकिया होगा। अब ध्यान से समझिएगा, यहां से मैंने जो आपको क्वेश्चन कराए वो बेसिकली ये पर्टिकुलर पार्ट है, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसके बारे में हमने बात करी और अब हम लंग्स के अंदर जा रहे हैं। सो अगर आप बड़े ध्यान से देखें बेटे तो ये वो पार्ट है जहां पर हम कहते हैं ये मीडियास्टाइनम है, ये थोरैक्स है और थोरैक्स के सेंटर में, ध्यान दे दो बच्चे, थोरैक्स के सेंटर में जो ये पार्ट है दोनों लंग्स के बीच में, इस पार्ट को मीडियास्टाइनम कहते हैं। इस मीडियास्टाइनम में आप देखिए ये ट्रेकिया डिसेंड कर रही है और जब ये ट्रेकिया डिसेंड कर रही है, एक और चीज देखिए, it is a continuation of larynx. ये जो वॉइस बॉक्स है कार्टिलेज का बना हुआ, इसे लैरिंक्स कहते हैं और लैरिंक्स की कंटिन्यूएशन क्या है बेटे? ट्रेकिया है। ट्रेकिया की इन्वेस्टमेंट देखिए, इसके आगे की तरफ आपको इस तरह से रिंग लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। अगर आप इसको पीछे से जाकर के देखेंगे तो ये रिंग लाइक स्ट्रक्चर दिखाई नहीं देगा। इस पॉइंट को कैरिना कहा जाता है। This point is called as carina. ये फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पे आती है और उसके बाद में ये जो पार्ट है बेटे, ये वाली जगह, इसको आप हाइलम कहते हैं। हाइलम से ये ट्रेकिया की जो ब्रोंकस है ये अंदर घुसती है। क्या ये बात बच्चों बिल्कुल क्लियर है? यहां तक अगर कोई भी, अगर यहां तक कोई भी बेटे आपके पास डाउट है तो प्लीज पूछिए। What happens when it enters into the lungs? So the trachea divides into the principal bronchus. The principal bronchus enters into the lungs. The lungs are invested by a double layered membrane. Lungs के चारों तरफ एक डबल लेयर्ड मेम्ब्रेन होती है। ये देखिए मैं मेम्ब्रेन कैसे बना रहा हूं। ये जो अंदर वाली लेयर है इसे विसरल प्लूरा कहते हैं और ये विसरल प्लूरा बिल्कुल लंग्स के सरफेस से चिपकी हुई है। It reflects upon itself. इस तरह से रिफ्लेक्ट होकर के देखिए ये डबल लेयर्ड बन गई है। उम्मीद है आपने देखा कि मैंने किस तरह से डायग्राम बना करके इसको रिफ्लेक्ट किया है और ये डबल लेयर्ड बन गई है। और इस जगह को हमने कहा बेटे, मैं इसी कलर में यहां लिख रहा हूं, this membrane is the pleural membrane. Pleural membrane में जो आउटर लेयर है उसे पैराइटल प्लूरा कहते हैं, जो इनर लेयर है उसे विसरल प्लूरा कहते हैं, बीच में जो स्पेस है उसे प्लूरल कैविटी कहते हैं। और एक और बात याद रखिएगा, उसमें थोड़ा सा फ्लूइड होता है और ये बेटे रिड्यूस करता है फ्रिक्शन।
ये रिड्यूस करता है फ्रिक्शन लंग्स के एक्सपेंशन के लिए। आपकी एनसीईआरटी की लाइन, उम्मीद है ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। ये रहा क्वेश्चन। सो क्वेश्चन देखिए, लंग्स के अंदर डबल लेयर्ड प्लूरल मेम्ब्रेन, बाहर वाली लेयर को पैराइटल प्लूरा कहा, अंदर वाली लेयर को विसरल प्लूरा कहा, और फिर देखिए दोनों के बीच में एक छोटी सी स्पेस है, इस स्पेस को प्लूरल कैविटी कहा। प्लूरल कैविटी में थोड़ा सा फ्लूइड है, उसे प्लूरल फ्लूइड कहा। और इसका काम है जब लंग्स एक्सपेंड करते हैं, एयर जब अंदर जाती है, तो बेसिकली ये क्या कर रहा है बेटे, फ्रिक्शन को रिड्यूस कर रहा है। क्या ये बात बिल्कुल क्लियर है बच्चों? अब देखो इसके बाद में एक और चीज ध्यान रखना, आगे काम आएगा, ये आगे काम आएगा। ये जो मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूं ये मस्कुलर डायाफ्राम है। सो हमने ये कहा हमारी बॉडी में जो डायाफ्राम है वो मसल है, ये मस्कुलर डायाफ्राम है और पैराइटल प्लूरा इसके साथ कंटिन्यूड है। प्लीज ट्राई टू सी, नीले रंग में जो पैराइटल प्लूरा मैंने बनाई है वो अपर सरफेस ऑफ डायाफ्राम से कंटिन्यूड है। Now this is very very important, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात समझने की कोशिश करिए। जब भी डायाफ्राम मूव करेगा तो प्लूरल मेम्ब्रेन भी साथ में मूव करेगी। This is a very very important concept, इस कंसेप्ट को समझ लीजिए। Diaphragm is supplied by phrenic nerve, हालांकि एनसीईआरटी में नहीं लिखा है, मैं एंटिसिपेट भी नहीं करता, नीट में आएगा, लेकिन फिर भी एक बार अगर हो सके तो इसे याद रखिएगा कि मसल है तो कोई ना कोई नर्व इसको स्टिमुलेट करेगी, उस नर्व का नाम है बेटे फ्रेनिक नर्व। सो इतनी बात समझने के बाद में आगे ये देखिए कि अब होगा ये कि ये जो पर्टिकुलर बेटे ब्रोंकस हैं, ये छोटे छोटे bronchus primary, secondary, tertiary, initial bronchioles और टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में डिवाइड होगा। तो हमने ये कहा कि यहां पर बेटे हमने कहा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ये ब्रोंकस हो गए, और इसके बाद में इनिशियल क्या आ गया बेटे, bronchioles. I am limiting myself to what is written in NCERT. और उसके बाद में हमने कहा बेटे क्या आ गया, टर्मिनल ब्रोंकियोल्स हो गए। और इसका फर्दर आगे क्या होना है बेटे, इधर देखिए, यहां पर कुछ रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स अटैच होंगे और रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स के एंड पर अटैच होगा बेटे a bunch of alveoli. So please try to understand, इसके बाद में भी एक और डिवीजन होती है जिसे आप रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल कहते हैं, और उसके एंड पर आपके सैक लाइक स्ट्रक्चर है जिन्हें आप एल्वियोलाई कहते हैं। 300 मिलियन, अप्रॉक्सीमेटली 300 मिलियन एल्वियोलाई है दोनों लंग्स में, करीब करीब 80 मीटर स्क्वायर एरिया है। Now this is a very very big diffusion.
Big adaptation for rapid diffusion. So lungs के अंदर, दोनों लंग्स के अंदर मिलाकर के करीब 300 मिलियन Alveoli है, और ये जो 300 मिलियन Alveoli है अगर इन्हें खोल के बिछा दिया जाए तो इनका सरफेस एरिया बेटे 80 मीटर स्क्वायर हो जाता है। और इतना ह्यूज सरफेस एरिया इसलिए बहुत जरूरी है ताकि रैपिड डिफ्यूजन हो सके। सो ये सारे के सारे देखिए बेटे जो बेसिकली आपके डायग्राम में जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान से देख लीजिए। आपका कोई डाउट है, कोई पूछ रहा है अगर sir what will happen if there is too much pleural fluid, अगर बहुत ज्यादा प्लूरल फ्लूइड होगी तो लंग्स कोलैप्स कर जाएगा। सो क्वेश्चन पूछा है व्योम अग्रवाल, व्योम बड़े ध्यान से समझिए, अगर जरूरत से ज्यादा प्लूरल फ्लूइड होगी तो प्लूरल कैविटी के अंदर प्रेशर बढ़ जाएगा और बेटे लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे, और लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे तो प्रॉब्लम यह होगी कि Breathing आसान नहीं रहेगी। एनसीईआरटी 2024 इन 2 मंथ्स, NEET 2002 मंथ्स, बेटे बहुत टाइम है, आप पढ़ना शुरू करिए। अभी मैंने आपको बताया आपके सामने, अभी देखिए कितने शानदार तरीके से एक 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 आपको किससे एक एक पैराग्राफ से ये बता रहा हूं कि इस इस क्वेश्चन के आने की आने की संभावना ज्यादा है। So this is my experience I am sharing with you. और आप बैठ करके बेटे इसे टिक करिए और साथ के साथ एनसीईआरटी देखते रहिए। एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखिएगा बेटे, हम ये कह रहे हैं कि पीछे की तरफ, पीछे की तरफ बिल्कुल बैक में there would be thoracic vertebra. So back में अगर आप देखेंगे तो थोरेसिक वर्टिब्रा है बेटे। सो बैक में थोरेसिक वर्टिब्रे है। सो अगर आप डोर्सल साइड में देखेंगे ये पार्ट थोरैक्स है, और थोरैक्स के बैक में आप क्या कह रहे हैं बेटे, थोरेसिक वर्टिब्रा है, वर्टिब्रल कॉलम है। और आगे की तरफ, आगे की तरफ आपको पता है बेटे यहां स्टर्नम है। सो आगे की तरफ हमने क्या कहा बेटे, क्या चीज है, स्टर्नम। स्टर्नम कौन सी साइड है बेटे, वेंट्रल। जो थोरेसिक केज है बेटे वो कौन सी तरफ है बेटे, डोर्सल। सो यहां पर बेटे थोरेसिक केज है, यहां पर स्टर्नम है, और बीच में बेटे रिब केज है। सो हमने ये कहा ये सारा का सारा जो रिब केज है ये लेटरल है, और नीचे की तरफ बेटे मस्कुलर डायाफ्राम है। थोरेसिक केज की थोरेसिक केज की बाउंड्रीज देखिए। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि ये जो थोरेसिक केज है इसकी बाउंड्रीज क्या-क्या हैं। सो इसकी बाउंड्रीज देखिए बेटे, पीछे की तरफ हम ये कह रहे हैं कि वर्टिब्रल कॉलम होगा, आगे की तरफ हम कह रहे हैं स्टर्नम होगा, और बेटे पीछे वर्टिब्रल कॉलम और आगे स्टर्नम को कनेक्ट करते हुए हम देखेंगे रिब है, और बेटे नीचे की तरफ हमने क्या देखा बेटे, डायाफ्राम है।
और इसका मतलब ये हुआ कि इसको हम यहां पर अपनी स्लाइड को दोबारा इसको ठीक कर लेते हैं। देखिए पहले तो यहां देख लेते हैं कि एग्जैक्टली हम क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। हम इस वाले, इस वाले पार्ट की बात कर रहे हैं, इस वाले पैराग्राफ को बेटे इसमें से क्या क्वेश्चन आ सकता है, इस पैराग्राफ को देखिए। इस पैराग्राफ से मैं बता रहा हूं आपको क्या-क्या क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहली चीज तो यह है कि जो थोरेसिक चेंबर है बच्चे, थोरेसिक चेंबर है वो बेटे उसकी आपसे पूछेंगे बाउंड्रीज क्या हैं। So what are the boundaries. तो पहली बाउंड्री तो डॉर्सल पीछे की तरफ हमने कहा कि वर्टिब्रल कॉलम है, और कौन से वर्टिब्रा है बेटे, थोरेसिक। फिर पूछेंगे आगे की तरफ, इस तरफ बेटे वेंट्रल, ये वाली साइड कौन सी है, वेंट्रल। वेंट्रल साइड पे जो बोन है बेटे इसे कहते हैं स्टर्नम। लेटरली बेटे पूरा का पूरा क्या है, रिब केज, रिब केज। और बेटे जो लोअर एंड है इंफीरियरली वहां पर क्या है, मस्कुलर डायाफ्राम। तो पहला पॉइंट तो ये देख लीजिए कि इसकी बाउंड्रीज क्या-क्या है। So what are the boundaries. अब हम ये पूछ रहे हैं आपसे, इसके बाद में इतनी बात हमें समझ में आ गई। अब हमने ये कहा कि ये जो है अभी जो आप पूछ रहे हैं उसी का आंसर देता हूं, ये एयर टाइट क्यों है, एयर टाइट चेंबर क्यों है। So why is it important कि lung should be air tight chamber. यहां से असर्शन रीजन क्वेश्चन समझिए। देखिए बेटे ये थोरेसिक चेंबर है, बाहर की तरफ थोरेसिक चेंबर और, और अंदर इसके लंग्स रखे हुए हैं। So what is happening inside is the presence of the lungs. So lungs जो टिश्यू है बेटे वो यहां पर है। सो अब आप ऐसे समझें कि बाहर तो बेटे थोरैक्स है और अंदर क्या है बेटे, लंग्स हैं। लंग्स को हम डायरेक्टली वेंटिलेट नहीं कर सकते, लेकिन अगर मैं थोरैक्स को एक्सपेंड करूं, अगर मैं थोरैक्स को एक्सपेंड करूं तो लंग्स भी एक्सपेंड हो जाएंगे। सो हम ये कह रहे हैं we can not, we can not directly, directly expand lungs. हम लंग्स को डायरेक्टली एक्सपेंड नहीं कर सकते। कैसे करना पड़ेगा? इनडायरेक्ट करना पड़ेगा। पहले किसको एक्सपेंड करिए, थोरैक्स को, और उसकी वजह से लंग्स एक्सपेंड होंगे। उसके लिए जरूरी यह है कि जब आप बाहर वाले थोरैक्स की वॉल को खींच रहे हैं तो एयर यहां से ना घुस जाए, और इसीलिए बेटे ये एयर टाइट होना चाहिए। So therefore this thing has to be an air tight chamber, क्योंकि अगर एयर टाइट चेंबर नहीं हुआ और वॉल में कोई डिफेक्ट हुआ तो जब आप बाहर से इस वाली लाइन को खींचेंगे तो यहां से एयर यहां एंटर कर जाएगी। That is the problem. It is therefore very important that the thorax must be an air tight chamber. Thorax बेटे एयर टाइट चेंबर होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि आप लंग्स को डायरेक्टली एक्सपेंड नहीं कर सकते, लंग्स को एक्सपेंड करने का तरीका यह है कि थोरैक्स को एक्सपेंड करिए और थोरैक्स को एक्सपेंड करते हुए ये जो प्लूरल कैविटी है इसमें बाहर से एयर एंटर नहीं करनी चाहिए, इसीलिए ये बिल्कुल एयर टाइट चेंबर होना चाहिए। तो एनसीईआरटी क्या कह रही है, मैं यहां थोड़ा बाहर आकर के इसको पढ़ता हूं। The lungs are situated in the thoracic chamber which is anatomically an air tight chamber. Dorsal vertebral column है, वेंट्रल स्टर्नम है, लेटरली रिब्स है और लोअर साइड पे बेटे डायाफ्राम है। एनाटॉमिक सेटअप ऐसा है कि अगर आप थोरैक्स में चेंज लाएंगे तो लंग्स में चेंज आएगा, और इसलिए जरूरी है क्योंकि हम डायरेक्टली ऑल्टर नहीं कर सकते लंग्स की वॉल्यूम को। बना बनाया क्वेश्चन है बेटे, बहुत मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर 5 मई की शाम को हम ये पेपर में फिर डिस्कस कर रहे हो कि आया था। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार नीट एंट्रेंस के लिए। उम्मीद है आपको ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अब आपकी एनसीईआरटी एक बड़ा बढ़िया पॉइंट ये कहती है अगले पैराग्राफ में कि आपने सबसे पहला काम करना क्या है। तो आपने सबसे पहला काम तो ये करना है बेटे कि एयर को लंग्स के अंदर लेके आना है, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, आपने क्या करना है बच्चे कि इसको आपने एक्सचेंज करना है बेटे ब्लड के साथ में, इसको एक्सचेंज करना है ब्लड के साथ में। पॉइंट नंबर थ्री क्या है बेटे, इसको डिलीवर करना है बेटे Tissues पर और Tissues से लेकर के आना है। और पॉइंट नंबर फोर बेटे इसको रेगुलेट करना है। सो अगर आप अपने चैप्टर को आगे देखेंगे तो सबसे पहले बेटे पल्मोनरी वेंटिलेशन है जिसे Breathing कहते हैं। Breathing में एक इनहेलेशन और एक एक्सहेलेशन होगा। उसके बाद में आप देखेंगे कि Alveoli पर Exchange of Gases होगा और उसके बाद जो टॉपिक देखेंगे वो Transport of Gases होगा। Oxygen का ट्रांसपोर्ट लंग्स से Tissues तक और Tissues से आप carbon dioxide को लेकर के लंग्स तक आएंगे। देख लीजिए अपनी एनसीईआरटी। और लास्ट में आप ये देखेंगे कि इस प्रोसेस को जरूरत पड़ने के हिसाब से कम ज्यादा कैसे किया जा सकता है। और लास्ट में बिल्कुल आखिर में अगर इसमें कुछ गड़बड़ हो गई तो कुछ डिसऑर्डर्स कैसे हैं। उम्मीद है हमें पता चल गया कि हमारे इस पर्टिकुलर, हमारे इस पर्टिकुलर इस चैप्टर का फ्लो क्या है। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे बेटे, पल्मोनरी डिफ्यूजन और पल्मोनरी वेंटिलेशन। इसका मतलब यह हुआ कि किस तरह से एयर को आप लंग्स के अंदर लेके आते हैं, किस तरह से एयर को लंग्स के बाहर लेके जाते हैं। दूसरी चीज बेटे, there would be an exchange, कैसे बेटे Oxygen को ब्लड के अंदर पहुंचाना है Alveoli पर और कैसे बेटे वहां से carbon dioxide को बाहर निकालना है। उसके बाद आप देखेंगे ट्रांसपोर्ट किसका, Oxygen का लंग्स से टिश्यू और carbon dioxide का कहां से बेटे, Tissues से लंग्स तक। और उसके बाद आप ये देखेंगे कि इसको रेगुलेट कैसे किया जाता है। और लास्ट में आप ये देखेंगे कि इसमें अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो डिसऑर्डर क्या-क्या हो सकते हैं। इस तरह से आपका चैप्टर लिखा हुआ है और इसी तरह से चार पांच क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर से। ऐसे ही चैप्टर में से क्वेश्चन बनाया जाएगा बच्चे। This is what is going to be asked from NCERT NEET as well.
सो प्लीज अंडरस्टैंड, आपके पास जितना भी टाइम है, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अगर आपने आज से भी शुरुआत की है तो कम से कम आज इस चैप्टर का बेटे आपने टोटली फिनिश करना है, जितना पार्ट हम कवर कर लेंगे। सो अब हमने ये कहा कि हमारे पास जो पहली चीज है वो पल्मोनरी वेंटिलेशन है, और पल्मोनरी वेंटिलेशन में मैंने आपसे कहा दो फेजेस हैं, जिसमें हमने कहा इनहेलेशन और दूसरा फेज क्या है बेटे, एक्सहेलेशन। एक्सहेलेशन का मतलब होता है इंस्पायरेशन। और बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटे, this has to happen by diffusion, this has to happen by diffusion. और डिफ्यूजन बेटे हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ होता है। So higher pressure to lower pressure होता है बेटे। So please try to understand, movement of respiratory gases कहीं से कहीं भी जा रही हो बेटे, it will move by diffusion. वो किससे मूव करेगा बेटे? डिफ्यूजन से मूव करेगा। एक्सहेलेशन एक्सपायरेशन को भी कहते हैं बेटे। Yes, so exhalation and expiration is one and the same thing. तो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, सबसे पहली चीज तो यह है कि केवल और केवल डिफ्यूजन होना है, और डिफ्यूजन में बेटे एटीपी एनर्जी लगनी नहीं है, और डिफ्यूजन हमेशा बेटे हमेशा हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ होता है, अपने हाई प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ जाएगा। इसका मतलब यह हुआ, इधर देखिए बेटे कॉमन सेंस की बात करते हैं, इसका मतलब यह हुआ, बड़ी सिंपल बात यह है कि अगर इनहेलेशन होना चाहिए, इनहेलेशन का मतलब यह हुआ कि एयर बेटे बाहर से इधर आए लंग्स में, तो हमारा यहां का प्रेशर यहां से कम होना चाहिए। क्या यह बात सही है? दिमाग लगाइए, अगर ये डिफ्यूजन से मूव करना है और मैं चाहता हूं कि इनहेलेशन हो, तो मैं ये चाहूंगा कि जो बेटे इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है, जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है, इसको कई बारी इंट्रा एल्वियोलार प्रेशर भी कह देंगे, क्योंकि अल्टीमेटली मुद्दे की चीज एल्वियोलाई है, और उसमें जो प्रेशर है वो बेटे कम होना चाहिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। दिमाग लगाइए, हाँ के नहीं, दिमाग लगाइए बेटे, ये होना चाहिए। From a region of higher pressure to a region of lower pressure. तो हमें यह समझ में आ गया कि बड़ी सिंपल सी बात है कि इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर बेटे कम होना चाहिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। दूसरी चीज, अगर मुझे कोई ये कहता है कि एक्सहेलेशन होना चाहिए, अब आप बताइए क्या करें। अगर एक्सहेलेशन होना चाहिए तो हमने ये कहा कि यहां से गैस को इधर पहुंचाना है, ये काम फिर डिफ्यूजन से होना है, तो मुझे यह पता है कि अब की बार क्या होना चाहिए बच्चों बताओ। अब की बार हमने ये कहा what is going to happen is that the intrapulmonary pressure, the intrapulmonary pressure which is intra alveolar pressure should be higher, should be higher than atmospheric pressure. अगर ऐसा हो गया, अगर ऐसा हो गया तो हमने ये कहा कि आप पल्मोनरी वेंटिलेशन कर पाएंगे।
क्या ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई बेटे? अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, वो ये पूछ रहे हैं करे कैसे, वो ये पूछ रहे हैं इसको करेंगे कैसे। तो एग्जामिनर अब आपसे पूछेगा, आपने कह तो दिया मुझे लंग्स को वेंटिलेट करना है, पर मैं डायरेक्टली तो वेंटिलेट कर ही नहीं पा रहा हूं। तो आप ये कहेंगे कि इस काम के लिए सबसे पहले थोरैक्स की वॉल्यूम को चेंज करिए। सो, इस काम को करने के लिए कि लंग्स की वॉल्यूम और लंग्स के प्रेशर को चेंज करे, सबसे पहले change should be in the thorax. किसमें होना चाहिए बेटे? थोरैक्स की वॉल्यूम और प्रेशर में चेंज होना चाहिए, तब ये चेंज किसमें दिखाई देगा बेटे? This change will be seen in lungs. क्या ये बात दोबारा याद आ गई आपको? और उसके बाद ये दिखाई देगा बेटे लंग्स में क्या हो रहा है। और देखो बच्चे बड़े ध्यान से, ध्यान से देखना बेटे। अब मैं ये कह रहा हूं कि मेरे पास, मेरे पास लंग्स की वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए जो थोरैक्स की वॉल्यूम बढ़ानी है उसके लिए मेरे पास दो तरीके हैं। दो तरीके ये हैं। एक तरीका तो ये है कि मैं इस एक्सिस में थोरैक्स का डायमीटर इंक्रीज कर दूं, और ये जो एक्सिस है बेटे इसको हम कहेंगे बेटे, देखिए ये वाला जो पार्ट है ये एंटीरियर है, ये पार्ट क्या है बेटे? पोस्टीरियर है। सो हम कहेंगे इसको एंटीरियो एंटेरो पोस्टीरियर एक्सिस। सो आप जो है थोरैक्स को एक्सपेंड कर सकते हैं दो एक्सिस में। एक आपके पास है एपी एक्सिस। एपी का मतलब क्या है बेटे? Antero posterior axis. Antero posterior axis को बढ़ाने के लिए आप डायाफ्राम को नीचे ले जाइए। ये पार्ट क्या है बेटे? डायाफ्राम है। सो इसके नीचे हमने ये कहा यहां पर क्या है बच्चे? डायाफ्राम है, और हम डायाफ्राम को कहां ले जा रहे हैं बेटे? नीचे लेकर के जा रहे हैं। सो डायाफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करके कहां ले जा रहे हैं? नीचे। इमीडिएटली ये वाला पार्ट बढ़ जाएगा और इसकी वॉल्यूम बढ़ जाएगी, इसके अंदर का प्रेशर घट जाएगा और इनहेलेशन हो जाएगा। सो हमें यह समझ में आ गया कि आप कॉन्ट्रैक्ट कराइए डायाफ्राम को, कॉन्ट्रैक्ट कराइए डायाफ्राम को, और कॉन्ट्रैक्ट कराने से डायाफ्राम मूव करता है नीचे की तरफ, नीचे की तरफ जा रहा है। और बेटे जो थोरैक्स है इसका डायामीटर, ध्यान दीजिएगा बेटे, थोरैक्स का डायामीटर इंक्रीज हो जाएगा एंटेरो पोस्टीरियर एक्सिस में। इसका मतलब बेटे थोरैक्स की वॉल्यूम बढ़ेगी और प्रेशर घटेगा, और प्रेशर बेटे घटेगा। और ये चीज किसमें दिखाई देगी बेटे? लंग्स में। लंग्स में भी Alveoli का प्रेशर क्या होगा बेटे? डिक्रीज होगा, लंग की वॉल्यूम इंक्रीज होगी और इसकी वजह से इनहेलेशन होगा और जो एयर है that will move into the lungs. इस चीज को इनहेलेशन कहा जाता है। उम्मीद है ये बात आपको समझ में। यस, फ्लैट हो जाएगा, नीचे की तरफ मूव करेगा, एंटेरो पोस्टीरियर एक्सिस में बेटे डायमीटर बढ़ जाएगा इसमें थोरैक्स की वॉल्यूम बढ़ जाएगी, थोरैक्स के अंदर का प्रेशर घट जाएगा। और ये सेम चीज किसके अंदर होगी बेटे? लंग्स की। लंग्स के अंदर का प्रेशर बेटे कम हो गया बाहर से, और बाहर से एयर मूव करके कहां पर आ जाएगी? लंग्स में। इस प्रोसेस को कहते हैं इनहेलेशन। जब एक्सहेलेशन होगा, एक्सहेलेशन कैसे होगा बेटे? एक्सहेलेशन का मतलब यह हुआ कि अब ये बाहर वापस आना है। सो एक्सहेलेशन का तरीका है कि इस टाइम पे ये क्या करेगा बेटे, बेटे डायफ्राम क्या करेगा? Relaxation of diaphragm, relaxation of diaphragm, diaphragm वापस आ जाएगा अपनी जगह पर और ये सब चीजें उल्टी हो जाएंगी। थोरेसिक वॉल्यूम कम होगी, प्रेशर बढ़ेगा, लंग्स की भी वॉल्यूम कम होगी, प्रेशर बढ़ेगा और एक्सहेलेशन हो जाएगा। अंडर नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशंस, ध्यान देना बेटे, नॉर्मल रेस्टिंग कंडीशन, ध्यान दो बच्चे, नॉर्मल रेस्टिंग कंडीशन में ऑलमोस्ट ऑल, ऑलमोस्ट ऑल, करीब करीब सारा रेस्पिरेशन जिसे आप Breathing कहते हैं, that is because of diaphragm, that is because of diaphragm. Diaphragm main respiratory muscle है। डायफ्राम की इंजरी सबसे ज्यादा खराब हो सकती है और ये मेन रेस्पिरेटरी क्या है बेटे? मसल है। करीब करीब सारा, सारा का सारा बेटे breathing at rest is because of diaphragm. Diaphragm अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो इनहेलेशन होगा और अगर रिलैक्स करेगा तो एक्सहेलेशन होगा। मैंने उसी क्वेश्चन को चार पांच तरीके से लिख दिया है। अब समस्या यह है कि अगर इससे काम नहीं चल रहा, अगर इससे भी काम नहीं चल रहा तो क्या करें? सो एक बार मैं डायग्राम की स्कीम देख लूं, बहुत बढ़िया। सो अब मैं ये कह रहा हूं कि अगर इससे भी काम नहीं चल रहा तो क्या करें? आपने डायाफ्राम से कर लिया, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अब बेटे इसका ये चीज एनफ नहीं थी, this is not enough, what to do. तो आपके पास एक दूसरा एक्सेस है बेटे, एक दूसरा एक्सेस है, इसको डोर्सो वेंट्रल एक्सेस कहेंगे, पीछे से आगे की तरफ इस तरह वाला। अभी आपने ये वाला एक्सेस क्या किया है बेटे, मैनिपुलेट किया है। अब मैं क्या कह रहा हूं बेटे, ये वाला एक्सेस को मैनिपुलेट करेंगे जो कि स्टर्नम से और, और बेटे थोरेसिक वर्टिब्रा के बीच में ये वाले पार्ट को हम क्या करेंगे, अभी हमने बेटे इस तरह से डायाफ्राम को नीचे मूव किया तो ये एंटेरो पोस्टीरियर एक्सेस को हमने एनहांस किया। अब की बार हम इस तरह से करेंगे और इसको हम कह रहे हैं बेटे कि अब की बार आपने करना है डोर्सो वेंट्रल एक्सेस। अब आपके पास, आपके पास जो दूसरा तरीका है वो है कि थोरेक्स की वॉल्यूम को आप अब डोर्सो वेंट्रल एक्सिस में बढ़ाइए। बिल्कुल ठीक है बेटे, इस काम को आप करते हैं by the movement of the rib cage. So what you do is, what you do is there is a movement of rib cage, movement of rib cage, इसकी मूवमेंट आपको करनी पड़ेगी। अगर आप रिब केज को एलिवेट करते हैं और एलिवेट आप करते हैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल दो रिब्स के बीच के बाहर बीच में एरिया में बेटे क्या मिलेगी आपको? इंटरकोस्टल मसल। अगर आप इसको कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो रिब केज बेटे एलिवेट होता है, एलिवेट होता है तो इसकी वॉल्यूम, थोरैक्स की वॉल्यूम इंक्रीज होती है, प्रेशर बेटे डिक्रीज होता है। और ये दिखता है कि इसमें बेटे लंग्स में, लंग्स की वॉल्यूम भी इंक्रीज होती है और प्रेशर डिक्रीज होता है, और इसकी वजह से बेटे इनहेलेशन होगा। Now this is very very simple. So जैसे ही आप रिब केज को एलिवेट करते हैं, एलिवेट करने में आपसे पूछेंगे कौन सी मसल है, मसल का नाम है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती है तो रिब केज को एलिवेट करती है, रिब केज को एलिवेट करते हैं तो थोरैक्स की वॉल्यूम बढ़ती है, प्रेशर घटता है, और थोरैक्स की कोई भी वॉल्यूम और प्रेशर में चेंज आएगा तो वो चेंज लंग्स में दिखाई देगा, लंग्स की वॉल्यूम बढ़ेगी, प्रेशर घटेगा और उसके बाद में इसकी वजह से इनहेलेशन होगा। अगला देखिए बेटे, अगर एक्सहेलेशन होना है तो एक्सहेलेशन में उल्टा होगा। एक्सहेलेशन में हम क्या कह रहे हैं कि रिब केज को डिप्रेस करना है। So the rib cage has to be depressed. तो हमने ये कहा कि डिप्रेशन ऑफ रिब केज, वापस ले आइए रिब केज को, वापस ले आइए रिब केज किसकी मदद से? अब की बार internal intercostal muscle, internal intercostal muscle. So इसको भी क्या करना पड़ेगा बेटे? कॉन्ट्रैक्ट। और इसकी वजह से हमने ये कहा कि थोरैक्स की वॉल्यूम क्या होगी बेटे? डिक्रीज, इसका प्रेशर बढ़ेगा और this will be, uh, seen in lungs. इसकी भी वॉल्यूम क्या होगी? डिक्रीज और प्रेशर इंक्रीज होगा और इसकी वजह से एक्सहेलेशन होगा। This is going to lead to बेटे एक्सहेलेशन, इसकी वजह से एक्सहेलेशन होगा। इसके बाद अगर कुछ करना है, इसके बाद कुछ करना है तो बिल्कुल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस कहते हैं, इसमें बेटे एब्डोमिनल मसल्स को यूज किया जाता है। So the muscles that are used in last, और बेटे ज्यादा देर नहीं चलता, दिस इज डेंजरस सिचुएशन। अगर एब्डोमेन मसल को बहुत ज्यादा यूज करना पड़ रहा है तब इसका मतलब रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है। I hope this is now absolutely clear. अब मैं यहां पर एक बार आपकी एनसीईआरटी पे जाना चाहूंगा और यहां देखते हैं कि अभी हमने करा क्या है, अभी हमने करा क्या है। देखिए बेटे, ये मैकेनिज्म की बात हुई है, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन। उन्होंने सीधा कहा है कि लंग्स के अंदर का प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर देख लो। अगर लंग्स के अंदर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम है तो एयर अंदर आएगी, ज्यादा है तो बाहर जाएगी। और यहां पर बेटे इस डायाफ्राम की वजह से हम कह रहे हैं कि डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होगा तो नीचे आएगा, देखिए नीचे आएगा, और नीचे आएगा तो एयर अंदर आएगी। और यहां इंटर, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल बेटे क्या करेंगी, ये ऊपर की तरफ जाएगा, रिब केज ऊपर जा रहा है, तब भी बेटे हम क्या कह रहे हैं कि इनहेलेशन होगा। ये डायाफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन से हो रहा है, ये एक्सटर्नल इंटरकोस्टल के कॉन्ट्रैक्शन से, ये बेटे एलिवेट हो रही है रिब केज, और दोनों केसेस में थोरैक्स की वॉल्यूम बढ़ रही है, प्रेशर घट रहा है, और दोनों ही केसेस में बेटे रिफ्लेक्ट हो रहा है लंग्स के अंदर, लंग्स की वॉल्यूम बढ़ रही है और प्रेशर घट रहा है।
और हम कह रहे हैं क्या हो रहा है बेटे, इनहेलेशन। और यहां देखिए बेटे उल्टा हो रहा है, आप इसको वापस ले आए, देखिए एरो का डायग्राम देखिए बेटे, वापस लेकर के आ गए, डायाफ्राम को ऊपर ले गए, ये रिलैक्सेशन हो रहा है, ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इंटरनल इंटरकोस्टल हो रहा है, यहां की वॉल्यूम, यहां की वॉल्यूम और प्रेशर बेटे, वॉल्यूम कम हो गई है। देखिए ध्यान से दोनों डायग्राम में फर्क देखिए, वॉल्यूम यहां पर देखिए, यहां देखिए, यहां वॉल्यूम कम हो गई है, इसके अंदर प्रेशर बढ़ गया होगा और एयर बेटे बाहर चली गई है। इस चीज को मैं कह रहा था, ये थोरेसिक वर्टिब्रा है, ये बेटे स्टर्नम है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये डोर्सल साइड है, ये वेंट्रल साइड है, दोनों को कनेक्ट करते हुए दोनों तरफ बेटे रिब्स होंगे और उस चीज को बेटे क्या कहते हैं, रिब केज कहते हैं। जिस भी बच्चे ने पूछा था, बड़े ध्यान से देख लीजिए बेटे इस डायफ्राम, इस डायग्राम को। मैं ये कह रहा हूं, ये पीछे की तरफ वर्टिब्रल कॉलम है, ये आगे की तरफ स्टर्नम है, इनको आपस में जोड़ेंगे बेटे किससे, रिब से, और जैसे ही आप रिब से जोड़ेंगे तो दोनों तरफ जोड़ना है बच्चे। सो यहां से बेटे रिब शुरू होंगे और इस तरह से रिब बेटे थोरेसिक वर्टिब्रा पे अटैच हो जाएंगे और आप ये देखेंगे कि क्या बन गया है बेटे, रिब केज बन गया है, क्योंकि उस तरफ भी होगा। यहां पर जैसे ही आपने रिब केज और स्टर्नम को उठाया, ये उठाया किससे, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल से, और डायाफ्राम को क्या किया बेटे, कॉन्ट्रैक्ट। सो दोनों की वजह से इनहेलेशन हुआ है। और अगर आपने इससे उल्टा किया, अगर आपने इंटरनल इंटरकोस्टल को कॉन्ट्रैक्ट किया तो रिब केज नीचे आएगी, डायाफ्राम को रिलैक्स किया तो डायाफ्राम ऊपर जाएगा, यहां की वॉल्यूम बेटे क्या हो जाएगी, कम, प्रेशर बढ़ जाएगा और एयर बाहर निकल जाएगी। इंटरनल इंटरकोस्टल बेटे जब आप, यस, जब आप नॉर्मल से ज्यादा एक्सहेलेशन कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। अब ऐसा करते हैं, यहां पर इस वाले पार्ट पे चलते हैं, Respiratory Volumes and Capacities. इस टेस्ट का नाम है पीएफटी। पीएफटी को हमने कहा pulmonary function test, pulmonary function test. और पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट हम कर रहे हैं स्पायरोमीट्री की मदद से। और स्पायरोमीट्री में होता यह है कि एक बेटे एक इस तरह का ब्लोअर होता है, वो पेशेंट को एक, एक ऐसे कहते हैं, इस तरह की एक मशीन होगी बेटे, इस तरह की एक मशीन, ध्यान दीजिएगा, इस तरह की एक मशीन होगी, इसमें एक बेटे इस तरह का ब्लोअर होगा, इसको हम कहेंगे पेशेंट को कि वो अपने ओरल कैविटी में इसको पकड़ के माउथ में और कस के बंद कर ले, और फिर हम उसे कहेंगे कि एक्सहेल करे, इनहेल करे, तो यहां पर बेटे एक ग्राफ आपका निकल के आ जाएगा। इस वाले टेस्ट को स्पायरोमीट्री कहते हैं। इस जो, इस जो पर्टिकुलर, इस जो पर्टिकुलर, अ, जो इंस्ट्रूमेंट है उसको स्पायरोमीटर कहा जाता है। इसमें आप नापते हैं, हमें इसकी जरूरत है नहीं, हम जो नापते हैं इसमें देखिए, तो स्पायरोमीट्री में या पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट में जो चीज मेजर की जाती है उसे हम कहते हैं बेटे pulmonary volumes and capacities. So they are called as pulmonary volumes and capacities. Pulmonary volumes and capacities. Now this is very very simple बेटे, do not complicate it. इधर देखिए, आपके सामने मैं आपसे कुछ एक्शन करने के लिए कह रहा हूं, जो मैं करूंगा आप भी करिए। इनहेल करिए केवल जैसे रेस्ट पे इनहेल करते हैं, normal contraction and relaxation of diaphragm. ये जो मैंने इनहेल किया या जो मैंने एक्सहेल किया, ये नॉर्मल इनहेलेशन या नॉर्मल एक्सहेलेशन है, इसको टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। इसमें मैंने करीब करीब केवल क्या इस्तेमाल किया है बेटे, डायाफ्राम। सो टाइडल रेस्पिरेशन बेटे रेस्टिंग Breathing है। चाहे आप इनहेल करें चाहे आप एक्सहेल करें, दोनों को टाइडल वॉल्यूम अलग-अलग कहा जाता है, मिलाकर के नहीं। तो मैंने ये कहा कि आप अगर पल्मोनरी वॉल्यूम की बात कर रहे हैं तो पहली पल्मोनरी वॉल्यूम टाइडल वॉल्यूम हो गई, और टाइडल वॉल्यूम में आपने ये कहा the amount of air you inhale और exhale in a normal breathing. Normal breathing effort में बिना बेटे किसी और मसल को इस्तेमाल किए हुए केवल बेटे जो आप नॉर्मल Breathing कर रहे हैं उसमें चाहे आप बेटे इनहेल करें चाहे आप क्या करें बेटे एक्सहेल करें, ये देख लीजिए ध्यान से, एंड नहीं है और है, इसको आप टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। और ये टाइडल वॉल्यूम बेटे 500 ml है अप्रॉक्सीमेटली हेल्दी एडल्ट्स में, हेल्दी एडल्ट्स में, क्योंकि, क्योंकि बेटे 12 से 16 पर minute average resting respiratory rate है, तो इसीलिए 12 into 500 this would be 6000 and 16 into 500 would be 8000। ये वो एयर है जो एक मिनट में आपके लंग्स में घुसती है, इसे मिनट वेंटिलेशन कहा जाता है, इसे आप मिनट वेंटिलेशन कहते हैं। सो दिमाग लगाइए, आपकी एनसीईआरटी में ये पैराग्राफ आपको पढ़ाता हूं, ध्यान देना बच्चे। Look at the NCERT here. Tidal volume, volume of air inspired और लिखा है बेटे एक्सपायर्ड, पहले तो ये गलती मत करना। नॉर्मल रेस्पिरेशन मतलब कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ऑफ डायफ्राम, करीब कितना है बेटे 500। हेल्दी मैन कैन इंस्पायर और expire approximately 6000 to 8000 ml of air per minute. ये मिनट वॉल्यूम है बेटे, ये कैसे आई? 12 से 16 रेस्पिरेटरी रेट है, 12 को मल्टीप्लाई करिए 500 से तो लोअर लिमिट 6000, और 16 को मल्टीप्लाई करिए 500 से तो अपर लिमिट कितनी हो गई बेटे 8000 ml, 6 से 8 litre is the respiratory volume. So हमने कहा इधर देखिए, additional volume of air a person can inspire by a forcible inspiration. Additional का मतलब ये समझ लो बेटे, एग्जाम में बस गलती ये नहीं करनी है कि इसमें टाइडल वॉल्यूम इंक्लूड नहीं है, टाइडल वॉल्यूम इंक्लूड नहीं है, ये टाइडल वॉल्यूम इंक्लूड नहीं है। इसके बाद जो मैं मैक्सिमम इनहेल कर रहा हूं वो क्या है बच्चे, शाबाश, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, इसको वहां पर दर्ज कर लेते हैं। मैंने ये कहा कि हमारे पास एक और वॉल्यूम आ गई, इसको हम कहेंगे TV, so let us call abbreviation as well, inspiratory reserve volume. और इसमें बेटे टाइडल वॉल्यूम मैंने इंक्रीज नहीं करनी है, आईआरवी ये 2500 से 3000 के करीब होगी। So this would be, this would be the value of the inspiratory reserve volume. Immediately आपको पता चल गया कि अब इसकी डेफिनेशन बनाने की मेरे को जरूरत नहीं है। तो पहले 500 ml एक्सहेल करिए और उसके बाद जोर लगा करके बेटे जितना आप एक्सहेल कर सकते हैं करिए। तो ये जो आप एक्सहेलेशन कर रहे हैं आफ्टर टाइडल वॉल्यूम, इसमें भी टाइडल वॉल्यूम इंक्लूड नहीं होगी। टाइडल वॉल्यूम को बाहर फेंकने के बाद में पहले 500 ml एक्सहेल करने के बाद में जो मैक्सिमम एयर आप बेटे एक्सहेल कर रहे हैं। सो मैंने ये कहा कि हम जो है बेटे एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम में हम ये कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं Ranjeet please try to understand, we are saying कि जब मैं एयर को बेटे एक्सहेल कर रहा हूं तो पहली 500 ml Ranjeet will not be in the expiratory reserve volume. उसके बाद जो मैं मैक्सिमम एयर एक्सहेल कर रहा हूं वो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है। एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो है बेटे काफी ज्यादा है, बिल्कुल ठीक है। So additional volume of air, additional तो इसका मतलब टाइडल वॉल्यूम के बाद की बात हो रही है Ranjeet. A person can expire by a forcible expiration और ये 1000 से 1100 ml हो सकती है। सो हमें समझ में आ गया, हमारे पास एक और डेफिनेशन आ गई, हमने ये कहा एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम आ गया और ये क्या है बेटे ERV, और ये 1000 से 1100 ml है। सो दिस इज व्हाट। इसके बाद में सबसे पहले बेटे टाइडल वॉल्यूम एक्सहेल करिए, ERV भी एक्सहेल कर दीजिए, जो एयर लंग्स में बच जाएगी उसे रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। सो, उसे हम क्या कहते हैं बेटे, रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। और करीब बेटे ये 1200 ml होगी और इसको हम क्या लिखेंगे बेटे, RV। So now this is something very important. मैंने ये कहा कि सबसे पहले आपने एक्सहेल कर दिया बेटे टाइडल वॉल्यूम भी, आपने एक्सहेल कर दिया बेटे ERV भी, तो अब जो वॉल्यूम एयर की रह गई लंग्स में even after a forcible expiration, इसको आपने 1100 से 1200 ml, इसको आपने क्या कहा, रेजिडुअल वॉल्यूम कहा। ये फोर्सिबल एक्सपायरेशन से भी लंग्स से बाहर नहीं निकाली जा सकती, लंग्स में हमेशा रेजिडुअल वॉल्यूम होती है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 1, लंग्स में हमेशा रेजिडुअल वॉल्यूम होती है। ये वो वॉल्यूम है जिसे फोर्सिबल एक्सपायरेशन से भी लंग्स से एक्सपेल नहीं किया जा सकता। और ये बेटे इसलिए है क्योंकि इंट्राप्लूरल प्रेशर नेगेटिव होता है। काम इसका यह है कि लंग्स को कोलैप्स नहीं होने देती। दूसरा काम यह है कि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के बीच में जो एयर लंग्स में आ रही है वो एयर के लिए जो ब्लड लंग्स में आ रहा है उसके साथ CO2 बाहर निकालनी है। दोबारा समझ लीजिए, दोबारा समझ लीजिए, रेजिडुअल वॉल्यूम 1100 से 1200 ml है।
फोर्सिबल मैक्सिमम एक्सपायरेशन के बाद भी जो बच गई उसे रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं। इसको फोर्सिबल एक्सहेलेशन से भी बाहर नहीं फेंका जा सकता। ये प्रिवेंट करती है कोलैप्स ऑफ द लंग्स को, लंग्स को एक्सपेंड रखता है। इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि लंग्स के चारों तरफ जो प्लूरल कैविटी है उसके अंदर का प्रेशर नेगेटिव होता है। प्रिवेंट करने के बजाय कोलैप्स को प्रिवेंट, प्रिवेंट को कोलैप्स करने के अलावा ये Exchange of Gases में भी इस्तेमाल होता है। सो हो सकता है लास्ट पॉइंट में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही हो, तो मैं यहां पर इसको लिख रहा हूं बेटे, ध्यान देना, इधर बड़े ध्यान से देखना बेटे। मैंने ये कहा कि मैंने रेजिडुअल वॉल्यूम के बारे में आपसे कुछ बात करी। रेजिडुअल वॉल्यूम वो एयर है बेटे कि आप फोर्सिबल एक्सपायरेशन करें और फोर्सिबल एक्सपायरेशन करें स्टिल इन लंग्स, अभी भी किस में है बेटे, लंग्स में है। और ये कितनी है बेटे, 1100 से 1200 ml। This is the amount of residual volume. हमने ये कहा ये इसलिए है क्योंकि इसके चारों तरफ जो प्लूरल कैविटी है उसका प्रेशर बेटे नेगेटिव है, उसका प्रेशर नेगेटिव है, इसलिए लंग्स कोलैप्स नहीं करते। एक्सहेलेशन में अभी आपने पूछा था कि अगर प्लूरल कैविटी में बहुत ज्यादा फ्लूइड बढ़ गई तो सर क्या होगा, लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे, लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे तो रेजिडुअल वॉल्यूम भी बाहर निकल जाएगी। और इसीलिए बेटे ये नेगेटिव वैल्यू बहुत जरूरी है, इसकी वजह से यहां पर रेजिडुअल वॉल्यूम रहेगी। क्या ये बात सही है? नेगेटिव इंट्राप्लूरल प्रेशर। अभी भी बताइए बेटे, क्या एक बार और बताऊं? दिमाग लगाइए थोड़ा सा क्वेश्चन, क्योंकि बेटे नीट में पूछा जा चुका है, एनसीईआरटी में नहीं है मुझे पता है, लेकिन क्वेश्चन आप देखेंगे पिछले पांच सात साल में पूछा जा चुका है कि लंग्स में ये होती क्यों है। होती इसलिए है क्योंकि ये जो प्लूरल कैविटी है इसके अंदर जो प्रेशर है बेटे वो नेगेटिव होता है और ये हमेशा एक्सपेंड रहेगा। अब आप ये पूछेंगे कि इसका काम क्या है। एक काम तो ये है कि it prevents collapse of the lung, ये हम सबको पता है। और दूसरा बेटे क्लास टेन से हमें ये पता है कि जब इनहेलेशन हो रहा है और एक्सहेलेशन हो रहा है, सो इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के बीच में जो ब्लड है लंग्स में उसके साथ में गैस एक्सचेंज का काम करती है। बताइए क्या ये बात समझ में आ गई? रेजिडुअल वॉल्यूम के बारे में ये दोनों बात बिल्कुल क्लियर है। दोबारा बता रहा हूं, दोबारा बता रहा हूं, चलिए इसको मिटा देते हैं। दोबारा बता रहा हूं बेटे, इधर समझो, इधर समझो। अभी आपने मेरे से ये कहा कि सर ये प्लूरल कैविटी में अगर फ्लूइड भर गई तो क्या होगा? तो मुझे बताइए क्या होगा अगर प्लूरल कैविटी में फ्लूइड भर गई तो क्या होगा? प्रेशर बढ़ जाएगा और लंग्स क्या कर जाएंगे बेटे, कोलैप्स कर जाएंगे। कुछ इस तरह की कहानी हो जाएगी। इधर देखो बेटे, इस तरह की कहानी हो जाएगी, इस तरह से लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे। क्या ये बात सही है? बोलो बेटे, अगर क्या भर गया, अगर प्लूरल कैविटी में बेटे वाटर भर गया तो हमने ये कहा कि ये बेटे लंग्स कोलैप्स कर देंगे।
लेकिन क्योंकि प्लूरल कैविटी में पानी नहीं है, यहां का प्रेशर क्या है बेटे, नेगेटिव है, और ये बेटे इसीलिए लंग्स एक्सपेंडेड रहते हैं, इसीलिए एक्सहेलेशन के दौरान भी ये पूरी तरह से कोलैप्स नहीं होता और कुछ एयर इसमें रह जाती है, और वो एयर कितनी है, करीब 1200 एमएल, ये रेजिडुअल वॉल्यूम है। जब आप एक्सहेल कर रहे हैं, पहले आपने इनहेलेशन किया और फिर आप क्या कर रहे हैं बेटे, एक्सहेलेशन। अब आप दिमाग ये लगाइए कि इस टाइम पर जो ब्लड आ रहा है लंग्स में उसके साथ गैस एक्सचेंज कौन करेगा, तो वो कौन करेगा बेटे, रेजिडुअल वॉल्यूम। ऐसा नहीं हो सकता कि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन के बीच में जो एयर, जो ब्लड आ रहा है लंग्स में उसके साथ एक्सचेंज ना किया जाए। मैं यहां पर फ्लूइड की बात कर रहा हूं। सो मैंने ये कहा कि रेजिडुअल वॉल्यूम क्या-क्या काम कर रही है। रेजिडुअल वॉल्यूम मैंने ये कहा, एक रेजिडुअल वॉल्यूम एक तो काम ये कर रही है, रेजिडुअल वॉल्यूम एक काम तो ये कर रही है, इट प्रिवेंट्स कोलैप्स। सो हमें तो ये बात अच्छी तरह से पता है बेटे। और दूसरा मुझे ये पता है कि एक्सचेंज कर रही है with blood, exchange with blood between breathing, तो between inhalation, with blood between inhalation, दो इनहेलेशन के बीच में ये एक्सचेंज फंक्शन कैरी आउट कर रहा है। इसीलिए रेजिडुअल वॉल्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए रेजिडुअल वॉल्यूम और ईआरवी को मिलाकर के फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी कहा जाता है। उसमें फंक्शन ही ये है कि वो बेटे carbon dioxide को बॉडी में इकट्ठा नहीं होने देगा। एक लंग सेल्फ कोलैप्स या फिर बेटे दो लंग, एक लंग बेटे कोलैप्स होगा जिस तरफ बेटे भर गया है, और बिलीव करना बेटे बहुत रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है। कोलैप्स ऑफ द लंग में बेटे बड़ा मुश्किल हो जाता है सांस लेना। एब्डोमेन मसल बेटे, आप, आप जब बहुत तेज दौड़ के आते हैं तो आपकी Breathing कैसी हो जाती है, जब आप तेज दौड़ के आते हैं तो इस तरह से Breathing करते हैं और उस टाइम पे आपको महसूस होता है कि आप एब्डोमिनल मसल यूज कर रहे हैं। कई बार तेज दौड़ने में आपने देखा होगा यहां पर बेटे दर्द हो जाता है। सो अगर आप दौड़ते हैं कई बारी तो आपको ऐसा लगता है कि यहां पर बहुत पेन हो गया है। वो पेन बेटे एब्डोमिनल मसल बड़ी स्ट्रांग मसल है, बहुत स्ट्रांग मसल है, कितनी देर इस्तेमाल कर लेंगे इसको। और इसीलिए बेटे जब एब्डोमिनल मसल बहुत ज्यादा इस्तेमाल करनी पड़ती है तो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो सकता है। पहले और दूसरे को प्लस करिए, पहले और तीसरे को प्लस करिए, तीसरे और चौथे को प्लस करिए और चारों को प्लस करिए। देखिए ध्यान से, तो मैंने क्या कहा कि आप पहले और दूसरे को प्लस करिए, पहले और तीसरे को प्लस करिए, तीसरे और चौथे को प्लस करिए। देखिए बेटे, और एक आप दो तीन चार को प्लस करिए और एक दो तीन चार को प्लस करिए। सो ये बेटे आपकी पांच क्या हो गई बेटे, शाबाश, पांच क्या हो गई बेटे, शाबाश, Capacities हो गई। So now try to understand मैंने ये क्यों ऐसा लिखा है। आप एक और दो को प्लस करिए तो टाइडल वॉल्यूम और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम इमीडिएटली आपको पता चल गया ना, ये मैक्सिमम एयर है जो आप इनहेल कर सकते हैं after a normal expiration. Normal expiration के बाद में जो मैक्सिमम इनहेलेशन है वो ये रहा बेटे।
ठीक है ना। तो देखिए आपकी एनसीईआरटी ऐसे डिफाइन कर रही होगी, इसको रटने की जरूरत नहीं है, हमें पता चल गया ये क्या है। तो हमने ये कहा inspiratory capacity, total volume of air a person can inspire after a normal expiration. देखिए पहले और दूसरे को प्लस कर दिया, इसी तरह से पहले और तीसरे को प्लस कर लीजिए। Total volume of, of air a person can expire after a normal inspiration, पहले और तीसरे को प्लस कर दीजिए, तीसरे और चौथे को प्लस कर दीजिए। केवल टाइडल एक्सहेलेशन के बाद में लंग्स में क्या रह गया है, ERV plus RV, the volume of air that will remain in lungs after a normal expiration. ये क्या है बेटे, शाबाश, ईआरवी और आरवी। वाइटल कैपेसिटी क्या है, पहले इनहेल करिए मैक्सिमम और फिर बेटे एक्सहेल करिए मैक्सिमम, तो residual volume plus IRV plus ERV, और सारे प्लस कर दीजिए बेटे टोटल लंग कैपेसिटी। कि आप बेटे प्लस करिए, सबसे पहले प्लस करिए, आप सबसे पहले प्लस करिए बेटे, अ, वन और टू को। तो वन क्या है बेटे, टाइडल वॉल्यूम, टू क्या है बेटे, inspiratory reserve volume. Normal exhalation के बाद में मैक्सिमम एयर जो आप इन, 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 इनहेल कर सकते हैं, इसको क्या कहेंगे बेटे, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। क्या ये बात सही है? तो अगर ये वैल्यू बेटे पच्चीस सौ से तीन हजार है और ये वैल्यू बेटे पाँच सौ है, तो अगर आपसे पूछ लें जी इंस्पिरेटरी कैपेसिटी कितनी है, तो आप बड़े आसानी से बता सकते हैं कि तीन हजार से पैंतीस सौ है। बोलो बेटे हाँ या नहीं, दिस इज सिंपल और नॉट? क्या ये बात बिल्कुल क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है? और देखिए बेटे, और देखिए पहले और तीसरे को प्लस कर दीजिए। पहला क्या है, टाइडल वॉल्यूम, तीसरा क्या है बेटे, expiratory reserve volume. Normal inhalation के बाद में मैक्सिमम एयर जो आप एक्सहेल कर सकते हैं, इसको आपने क्या कहा बेटे, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कहा। So I hope this is now absolutely clear. क्या ये बात बिल्कुल क्लियर हो रही है बेटे? अब आप आगे कैलकुलेट कर लेंगे इसको। फिर मैंने कहा कि आप तीसरे और चौथे को प्लस कर लीजिए। इसका मतलब यह हुआ कि आपने ईआरवी प्लस, अ, प्लस आपने आरवी, ये वो एयर है जो लंग्स में रह गई है आफ्टर नॉर्मल एक्सहेलेशन। केवल नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम हटा दिया है तो एयर जो लंग में रह गई है, इसको आपने क्या कहा बेटे, फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी। इस फंक्शन का मतलब फिर समझ लीजिए, फंक्शन वही है बेटे, ये भी कोलैप्स नहीं होने देगा और ये भी बेटे फंक्शन क्या कर रहा है, एक्सचेंज कर रहा है जैसे रेसिडुअल वॉल्यूम करती है। फिर आपने ये कहा कि पहले इनहेल करिए मैक्सिमम और फिर एक्सहेल करिए मैक्सिमम, ये क्या हो गया, वाइटल कैपेसिटी। ये क्या हो गया, vital capacity. Vital capacity calculate कर लेंगे और सारों को प्लस कर दीजिए बेटे, सारों को प्लस कर दीजिए, क्या आ गया बेटे, टोटल लंग कैपेसिटी। और देखिए एग्जामिनर और क्या पूछ सकता है आपसे कि ये बताओ कि अगर मैं टोटल लंग कैपेसिटी में, सो मान लीजिए मैं टोटल लंग कैपेसिटी में से वाइटल कैपेसिटी बाहर निकाल दूं, तो टोटल लंग कैपेसिटी क्या है बेटे, one plus two plus three plus four. Vital capacity क्या है बेटे, minus two plus three plus four, am I right? So आपको पता है बेटे क्या बच गया बेटे, ये चीज बच गई।
ठीक है बेटे, now these are the sort of equations that they they can make. मुझे बताइए कि अगर मैं टोटल लंग कैपेसिटी में से रेजिडुअल वॉल्यूम हटा दूं तो क्या बचेगा? तो अगर मुझे बताइए कि टोटल लंग कैपेसिटी में से रेजिडुअल वॉल्यूम हटा दूं तो क्या बचेगा? एकदम आपके दिमाग में आया कि रेजिडुअल वॉल्यूम नंबर चार था तो क्या बचेगा? One plus two plus three, Am I right? One plus two plus three और वन प्लस टू प्लस थ्री क्या है बेटे? First you inhale to the maximum and then you बेटे एक्सहेल टू द मैक्सिमम। दूसरी तरह से भी कर लीजिए, first you exhale to the maximum and then you inhale to the maximum. So मैं आपकी एनसीईआरटी पे जाकर के, मैं आपकी एनसीईआरटी पे जाकर के दोबारा कर देता हूं। इधर देखिए, आपने चार वॉल्यूम्स को किया, pulmonary, yes, vital capacity, vital capacity would be IRV plus ERV plus tidal volume. It will not include residual volume, it will not include residual volume. हाँ, टाइडल टोटल लंग कैपेसिटी में से अगर मैं क्या निकाल दूं बेटे वाइटल कैपेसिटी, तो मेरे पास क्या बच जाएगा? रेजिडुअल वॉल्यूम। इस तरह की कुछ इक्वेशंस बेटे हम टेस्ट सीरीज में भी आपसे क्वेश्चन पूछते हैं। इस तरह की चीजें बेटे आपसे आपको हर एक प्लेटफॉर्म पे देखने को मिलती है। देखो बेटे, अगर ये 500 ml है तो इसके ऊपर हम गए तो बेटे ये आईआरवी है, और सिमिलरली आपको ये समझ में आ जाएगा कि अगर इसके नीचे गए बेटे तो ये ईआरवी है। I hope this is now absolutely clear. So ये बेटे क्या है बेटे, ये क्या है टाइडल वॉल्यूम, ये क्या है बेटे आईआरवी, ये क्या है बेटे ईआरवी। जो एयर बच जाएगी इसके बाद भी वो रेजिडुअल वॉल्यूम है। अब आप जोड़ लीजिए बेटे, इसको और इसको प्लस करिए इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, इसको और इसको प्लस करिए एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, इसको और इसको प्लस करिए बेटे फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। क्या ये बात सही है? इसको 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 प्लस करिए बेटे वाइटल कैपेसिटी, और सारों को करिए बेटे टोटल लंग कैपेसिटी। आप बेटे एक 500 ml बना लीजिए, 500 ml में आप ऐसे चलते चले जाइए, टाइडल वॉल्यूम आप बेटे रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये बेटे इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गई, फिर टाइडल वॉल्यूम आपने क्या रिजॉल्व कर लिया बेटे एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, इसके नीचे बेटे आपने क्या कहा रेजिडुअल वॉल्यूम है। और इमीडिएटली यही कर्व बेटे आपको उस इंस्ट्रूमेंट से मिलकर मिलता है, वो जो ग्राफ आप रिकॉर्ड कर रहे हैं वो यही ग्राफ है। सो यहां पर बेटे अब ये जो एयर है बच्चों ध्यान देना, ये जो एयर है ये Alveoli में पहुंच गई है। अब अगली क्लास में हम ये देखेंगे कि ये जो पल्मोनरी कैपिलरी है और Alveoli है इसके बीच में ये एक्सचेंज कैसे होता है। अब तक हमने ये देखा कि ये एयर यहां तक आई कैसे, यहां से एयर बाहर जाएगी कैसे। नेक्स्ट क्लास में मेरे को केवल ये देखना है कि ये एक्सचेंज फंक्शन कैसे होगा। So see you in next class. Thank you so much.